हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेकर आई हूं। जी हां दोस्तों, अभी अभी एक urgent notice release हुआ है Stray Vacancy राउंड से रिलेटेड। तो दोस्तों जल्दी से इस नोटिस को देख लीजिए, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं मेरे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके। और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो पाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। दोस्तों एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक urgent notice निकाला गया है for stray vacancy round second MBBS. Stray vacancy round subject, uh, admission to MBBS seats for 5 AIIMS institution for 2020 session to be held on 11 February at AIIMS New Delhi. जैसा कि मालूम, मालूम है आपको 5 सीटें वैकेंट थी एम्स की, तो उसके लिए काउंसलिंग कल होनी है 11 फरवरी को एम्स न्यू दिल्ली में। तो जो कैंडिडेट जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया था, all candidates who have been registered themselves on the AIIMS portal for stray vacancy round second from 8th February to 10th February up to 3 p.m., uh, to attend MBBS stray vacancy round second for 5 AIIMS institution for August 2020 session are hereby informed to report to the conference hall lecture theatre first and second at teaching block AIIMS New Delhi on 11 February 2021 in order of merit and time mentioned against rank as candidates below. तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया है, आज जो दोपहर के 3 बजे तक आपको रजिस्ट्रेशन करना था, तो जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया उन कैंडिडेट की एक लिस्ट आ गई है, उस लिस्ट को भी अभी दिखाऊंगी। लेकिन उन सारे कैंडिडेट्स को 11 फरवरी को यानी कल सुबह आपको एम्स में न्यू दिल्ली में, अ, जो कॉन्फ्रेंस हॉल है lecture theatre first and second teaching block में जाकर, अ, आपको फिजिकली प्रेजेंट होकर अपनी काउंसलिंग करानी है। तो उसका जो शेड्यूल निकाला है वो समझ लीजिए। जो कैटेगरी है और नीट rank है, रिपोर्टिंग टाइम है और रिमार्क दिया हुआ है। तो ओवरऑल rank जो फ्रॉम 14,315 से लेकर 20,085 तक 9 बजे आपका रिपोर्टिंग टाइम है। और all P W B D candidate जो अनरिजर्व एंड ओबीसी के उनको भी 9 बजे जाना है। ओवरऑल rank फ्रॉम, अ, 20,177 से लेकर 8,03,022 तक के बच्चों को 10 बजे पहुंचना है। Verification will be done subjected to unavailability availability of the seats and attendance of candidates. ठीक है, जो वेरिफिकेशन होगा वो आपका किया जाएगा डॉक्यूमेंट्स का, अ, जैसी जैसी सीट अवेलेबल है उसी के हिसाब से, और जो कैंडिडेट्स जितने प्रेजेंट होंगे उस हिसाब से आपका काउंसलिंग का प्रोसीजर होगा। तो दोस्तों आपको ये बता दूं, इसके लिए एक लिस्ट रिलीज की है, इस लिस्ट को भी देख लीजिए। ये ओवरऑल लिस्ट।
List of registered candidates for stray vacancy over open round. इसमें आप देख सकते हैं टोटल कितने कैंडिडेट्स, लगभग चार सौ तिरासी कैंडिडेट का नाम है। इसमें रोल नंबर दिया, application number, name, category, rank दी हुई है। तो जो भी बच्चे चाहे ओबीसी के हों, चाहे एससी के हों, चाहे एसटी के, उनके आगे कैटेगरी लिखी है, उनकी rank भी दी हुई है। तो चौदह हज़ार तीन सौ पंद्रह rank से लेकर स्टार्ट है और लास्ट rank है, आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी rank दी हुई है, अस्सी हज़ार आठ लाख तीन हज़ार बाईस। तो आठ लाख तीन हज़ार बाईस तक के बच्चों को इसमें बुलाया गया है और चार सौ तिरासी कैंडिडेट की कल काउंसलिंग होनी है एम्स न्यू दिल्ली में। तो कैंडिडेट लिस्ट में जल्दी से अपना नाम चेक कर लीजिए और इन कैंडिडेट्स को कल सुबह नौ बजे एम्स न्यू दिल्ली पहुंचकर अपनी फिजिकली प्रेजेंट होकर सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ अपनी काउंसलिंग करानी है। तो ये पूरी न्यूज़ थी जो अभी अभी एम्स के ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है। तो अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.